दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affair डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं क्विक पॉइंट्स, organisational special day, MCQ day, news of the day, PYQs। तो आप साथ के साथ मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करें aman sir wifistudy, so that आपको लिंक मिल सके, PDF मिल सके। सभी क्लासेस आपकी हो रही हैं। आपको आज सुबह मैराथन भी मिल रहा है इस टेलीग्राम चैनल पर, जिसमें मैं आपको 500 प्लस current affairs पढ़ा रहा हूँ। तो आप इस टेलीग्राम चैनल को एक्सेस करेंगे तो उसमें आपको current affair मैराथन मिलेगा, जो आप देख सकते हैं क्विक रिवीजन के लिए 12 मंथ का। चलिए, तो आज का पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, हाल फिलहाल में कौन सा ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसको अयोध्या कैंट जो है घोषित किया गया, मतलब रीनेम किया गया है यूपी सरकार के द्वारा। तो कौन से रेलवे स्टेशन को? तो इन सभी फेमस रेलवे स्टेशन में से फैज़ाबाद रेलवे स्टेशन को जो है अयोध्या कैंट के नाम से रीनेम किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ये जो बदलाव है ये यूपी सरकार कर रही है, इसमें और भी बहुत सारे प्रपोजल हैं। इससे पहले गवर्नमेंट ने रीनेम किया था मुगल सराय रेलवे स्टेशन को, तो ये तो अभी का है अपडेट, ठीक है। इससे पहले मुगल सराय रेलवे स्टेशन को जो है बदल के दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन के नाम से जो है रखा गया था। उसके अलावा कुछ और जो है प्रपोजल भी है कि आगरा एयरपोर्ट को जो है जनसंघ फाउंडर जो दीनदयाल उपाध्याय जो हैं उनके नाम पे रखा जाए। उसके अलावा पॉसिबिलिटी है आजमगढ़ जो है इसको आर्यनगढ़ जो है इसके नाम से रखा जाए, और आगरा को आग्रवन और अलीगढ़ को हरिगढ़ के नाम से। तो ये बदलाव भी पॉसिबल हैं। तो ये सब क्वेश्चन आ सकते हैं डायरेक्ट, किसको किस में चेंज किया। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल कि वर्ल्ड सोरियासिस डे जो है इसका थीम क्या रहा, हम देखते हैं इसको डिटेल फॉर्म में। थीम इसका इन्फॉर्म्ड रहा। अब ये इन्फॉर्म्ड जो थीम रहा वो किस वजह से रहा, इसका मतलब क्या वर्ल्ड सोरियासिस डे का। तो पहली बात तो 29 अक्टूबर को ये ऑब्जर्व किया जाता है पूरी दुनिया भर में। दूसरा, इसको ऑब्जर्व किसके द्वारा किया जाता है, तो international federation for psoriasis association के द्वारा, ठीक है। तीसरा, 50 से ज़्यादा देश ऐसे जो हैं जो इस वर्ल्ड सोरियासिस डे को ऑब्जर्व करते हैं। इसका पर्पस क्या है, देखिए ये प्रमोट करने के लिए, एम्पावर करने के लिए है quality life of the people जो कि सोरियासिस से जो है जूझ रहे हैं, ठीक है। जिनको ये सोरियासिस आर्थराइटिस जो है इसकी प्रॉब्लम है, उन सभी को अवेयर कराने के लिए कि वो अपनी लाइफ को कैसे क्वालिटी प्रूफ कर सकते हैं। दूसरा इम्पोर्टेंट ये कि इसका थीम इस बार का इन्फॉर्म्ड है। तो इन्फॉर्म भी बस टर्म इसलिए यूज़ किया गया है कि हमें जितने भी हमें पता होना चाहिए, हमें एनकरेज करना चाहिए उन लोगों को जो कि सोरियासिस के पेन से जो है तड़प रहे हैं, उन विक्टिम्स को प्रमोट करना चाहिए कि वो किस तरीके से अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को प्रूव कर सकते हैं। इतिहास के ऊपर अगर सवाल आया कि किस क्या इसका इतिहास रहा, तो 2004 में वर्ल्ड सोरियासिस डे जो है सेलिब्रेट पहली बार किया गया था World Health Organization member countries के द्वारा, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, तीसरा क्वेश्चन।
देखिए आरबीआई ने हाल फिलहाल में बलदेव प्रकाश जी को किस किस बैंक का मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ घोषित किया है? तो ये जम्मू कश्मीर बैंक है, ठीक है। जम्मू कश्मीर बैंक के जो है ये नए एमडी और सीईओ हैं, क्वेश्चन आ सकता है। अब टेन्योर का भी कभी-कभी सवाल आ जाता है, तो तीन साल का टेन्योर है इनका। और इससे पहले बलदेव प्रकाश जी जो हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में बहुत सारी कैपेसिटीज़ में इन्होंने काम किया एज अ जनरल, जो चीफ जनरल मैनेजर है उनकी तरह डिजिटल ट्रांजैक्शन बैंकिंग मार्केटिंग में। और उसके अलावा जो फ्रेमिंग इन्होंने बहुत सारी बैंक की पॉलिसीज जो हैं क्रिएट करी है, तो क्वेश्चन इस पे आ सकता है। ये स्ट्रेट अवे क्वेश्चन बस इतना ही रहता है कि जेके बैंक जो है इसके नए एमडीसीओ को बन कौन बने हैं, तो क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल, इसकी पर्स, ये जो व्यक्ति हैं पर्सनैलिटी इनकी बहुत फेमस है, ठीक है। हाल फिलहाल में चेयरपर्सन नेफिड के कौन बनाए गए, तो के वी कमात जो है इनको बनाया गया है, बहुत फेमस व्यक्ति, ठीक है। पहली बात तो ये जो पूरा नेफिट है इसके बारे में पूछा जा सकता है। ये नेफिट इंस्टीट्यूट जो है इसका बीस हजार करोड़ का सेटअप है, ठीक है। ध्यान रखिए गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि जो वेटरन बैंक के वी कमाते चेयरपर्सन होंगे न्यूली सेटअप बीस ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूट है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप ये जो ये इंस्टीट्यूट है नेफिट, इसका काम क्या है, ठीक है। जितने भी इन्वेस्टमेंट इंडिया में हो रही है उन सभी को कैटलाइज करने के लिए ये जो है फंड बनाया गया है, ठीक है। पूरा इंस्टीट्यूट बनाया गया है और इसके बाद बीस हज़ार करोड़ का अराउंड फंड है। तो पार्लियामेंट ने national bank for financing infrastructure development, full form भी पूछी जा सकती है, तो national bank for financing infrastructure and development, तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को फाइनेंस करने के लिए बिल लाया गया था बीस इक्कीस का। इसमें जितने भी नॉन रिसोर्स इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग है उस पर फोकस किया जा रहा है। अब सवाल ये भी आ सकता है कि ये जो व्यक्ति है बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, ये सबसे पहले, ठीक है, हेड बने थे न्यू डेवलपमेंट बैंक के, जो कि ब्रिक्स कंट्री के द्वारा सेटअप किया गया था। इन्होंने अपने पाँच साल कवर करे हैं टेन्योर लास्ट ईयर, तो अब इन्होंने रिटायरमेंट लिए, इसलिए वेटरन वर्ड भी यूज़ किया गया। अब लेकिन इन्हें दोबारा चेयरपर्सन बना दिया गया। 73 ईयर ओल्ड बैंकर जो हैं इनको केवी के नाम से जाना जाता है। इनका जो करियर है इन्होंने 1971 में डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन से, जो कि आईसीआईसी जो है उसके थे, ये क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। देखिए बहुत महत्वपूर्ण सवाल, हाल फिलहाल में एक मेगा वैक्सीनेशन प्रोग्राम कैंपेन जो है स्टार्ट किया गया केंद्र सरकार के द्वारा, ठीक है। मतलब कोरोना वायरस को रोकने के लिए, बिल्कुल एलिमिनेट करने के लिए नेक्स्ट मंथ से, ठीक है, शुरुआत की गई है। इसका नाम क्या है? हर घर दस्तक कैंपेन।
इसकी शुरुआत जो है 2 नवंबर से होगी। तो ये अनाउंसमेंट किया गया है campaign by government of India to be launch on 2 November हर घर दस्तक, ठीक है। किस दिन? 2 नवंबर को धन्वंतरी दिवस होने वाला है इस ओकेजन पर। तो ये एक तरीके से door to door vaccination drive है। अभी तक ऐसा होता है कि हम कोविड सेंटर्स पे जाते हैं, वहाँ पे वैक्सीनेशन लगाते हैं। तो 2 नवंबर से ये ड्राइव हर घर दस्तक का मतलब ये है कि जो वैक्सीनेशन है वो आपको घर बैठे भी मिल सकती है, क्योंकि जो वैक्सीनेशन एडमिनिस्ट्रेटर हैं वो विजिट करेंगे आपके घर पे, ठीक है। अगर आपको second dose if you are not even आपको वैक्सीनेशन लगा ही नहीं है या फिर सेकेंड वैक्सीनेशन, तो वो आपको घर बैठे भी लग पाएगा। तो ये यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री का टारगेट है कि वैक्सीनेशन जो है हर एक जगह होना चाहिए, no district should be without full vaccination. तो ये डोसेज सभी को मिल जाएंगे, ठीक है, तो अच्छी बात है। एक और क्वेश्चन देखिए, इंटरनेशनल इंटरनेट डे, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। ये किस दिन ऑब्जर्व किया था? 29 अक्टूबर को। इसका एक बहुत बड़ा इतिहास है। लेट्स सी कि इंटरनेशनल इंटरनेट जो डे है ये 29 अक्टूबर को क्यों ऑब्जर्व किया जाता है। पहली बात तो इस दिन एक बहुत ऐतिहासिक टेलीकम्युनिकेशन और टेक्नोलॉजी से संबंधित मूवमेंट हुआ था, ठीक है। अब ये क्या था कि पहली बार इस दिन, ठीक है, 29 अक्टूबर को इलेक्ट्रॉनिक मैसेज ट्रांसफ़र किया गया था एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में 1968 में। किसने किया था? ठीक है, दिमाग पर रखिए, चार्ल कैलिन नाम के एक स्टूडेंट प्रोग्रामर थे university of California Los Angeles में। इनके द्वारा पहली बार एक इलेक्ट्रॉनिक मैसेज जो है एलओ, ये 29 अक्टूबर 1969 में जो है ट्रांसपोर्ट किया गया था। और इसके समय में, इस समय जो इंटरनेट के लिए वर्ड यूज़ होता था वो एपर जो है एरपेंट वर्ड यूज़ किया जाता था। इंटरनेट को पहले एरपेंट कहते थे, advance research project agency network. तो कैली ने ये जो पूरा मैसेज दिया था, ठीक है, ये इन प्रोफेसर सुपरविजन जो है इनके सुपरविजन में दिया था लियोनोट, ठीक है, और ये ट्रांसपोर्ट किया गया था। क्वेश्चन आने के चांसेस, ठीक है, किसको? बिल ड्यूवल को। तो पूरा डिटेल फॉर्म में हम जान सकते हैं। तो और इसका ये भी याद रखिए, ये तो इवेंट है, पहली बार अगर पूछा जाए ऑफिशियली ऑब्जर्व किया गया इंटरनेशनल इंटरनेट डे किस दिन, तो पहली बार 29 अक्टूबर 2005 में ऑब्जर्व किया गया था इस इवेंट की वजह से। तो क्वेश्चन आने के चांसेस, अच्छा क्वेश्चन है। देखिए बहुत महत्वपूर्ण सवाल, हाल फिलहाल में इंडिया और कौन से देश ने पहला स्ट्रेटेजिक डायलॉग न्यू दिल्ली में किया है? तो ये किर्गिस्तान के द्वारा किया गया। देखिए इंडिया की तरफ से हमारे नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है, थे अजित देओल जी, आप सभी जानते हैं, ठीक है, एडवाइज़र जो है हमारे एनएस तो अजित देओल जी थे। और दूसरा किर्गिस्तान की तरफ से secretary of security council lieutenant general जो मरात हैं वो थे। और डेफिनेटली सवाल बस इतना ही आएगा कि भारत में जो है कौन, भारत और कौन से देश के बीच में जो है इस समय सिक्योरिटी स्ट्रेटेजिक डायलॉग्स हुए हैं, तो ये इसका आंसर किर्गिस्तान होगा। और इंडिया और किर्गिस्तान का सेम जो है पॉइंट ऑफ व्यू है अफगानिस्तान को लेकर और बाकी अदर बायलैटरल सिक्योरिटी इशू को लेकर। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल, कौन से इसमें से व्यक्ति हैं जिनको 2021 प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीते हैं सेकंड टर्म, कौन से देश के? तो वो तो मैं आपको बता देता हूँ, पहले व्यक्ति का नाम याद रखिए, शौकत मिर्जियो जो है ये जीते हैं सेकंड टाइम। अब किस देश से, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है उज्बेकिस्तान। तो ये जो व्यक्ति हैं, ठीक है, शौकत नाम के, ये उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति बने हैं दूसरी बार, 5 साल हो गए। इससे पहले ये प्राइम मिनिस्टर भी थे, ठीक है, प्रेसिडेंट की पोस्ट से पहले ये उज्बेकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं 2003 से लेकर 2016 तक, ठीक है। और ये इनका सेकंड टर्म है एज एन इलेक्शन जो ये स्वीप किए हैं। 64 ईयर ओल्ड, इनको 80.1% टोटल वोट मिले हैं। और इनका जो प्रेसिडेंशियल ऑफिस है 2016 में इन्होंने स्टार्ट किया, मतलब प्राइम मिनिस्टर से प्रेसिडेंट, और अब सेकंड टर्म भी इनका है। उज्बेकिस्तान का कैपिटल ताशकंद है, क्योंकि इंपोर्टेंट ताशकंद एग्रीमेंट आपने सुना होगा, इसलिए क्वेश्चन आ सकता है। ये करेंसी जो है उज्बेक सोम्स का आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, healthy women healthy Goa initiative launch किया गया है कौन सी फाउंडेशन के द्वारा? तो आंसर इस क्वेश्चन का यू वी कैन फाउंडेशन, ठीक है। देखिए यूवी कैन जो फाउंडेशन है ये इवन साउंड से ही पता चल रहा है युवराज सिंह के द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया है। तो ये एक तरीके से यूवी कैन की शुरुआत युवराज सिंह जी के द्वारा स्टार्ट की गई थी। इंटरनेशनल क्रिकेट आइकन है, आप सभी जानते हैं युवराज सिंह, ठीक है। कैंसर को इन्होंने हराया था किसी समय में। गवर्नमेंट इसमें ये जो पूरा हो रहा है इसमें गोवा की गवर्नमेंट भी, ठीक है, सम्मिलित है। और एसबीआई फाउंडेशन जो है इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है कि एसबीआई फाउंडेशन भी इसी का हिस्सा है इस समय, ठीक है, मतलब दोनों तीनों कोलैबोरेट किए हुए हैं, क्वेश्चन आ सकता है। और इनका टारगेट है स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा इनिशिएटिव। अब इसमें ये क्या करेंगे कि स्क्रीनिंग करेंगे, 1 लाख वुमेन्स की ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग करेंगे। और इसके लिए ये क्या करने वाले हैं, ठीक है, एसबीआई फाउंडेशन बैंकिंग जो है फाइनेंस, इसकी वजह से ये फ्री ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीन जो यूटिलाइजिंग आई ब्रेस्ट डिवाइस है ये देने वाले हैं 2 साल के लिए। और जिसका भी अगर पॉजिटिव आता है उन सभी का जो है ना फ्री ट्रीटमेंट होने वाला है इनके द्वारा। तो क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। चलिए एक और क्विक पॉइंट देखते हैं आज के। MD of Eicher motor recently किसको बनाया गया? सिद्धार्थ लाल जी को, ठीक है। 2021 Moto GP world championship Fabio Quartararo जीते हैं। 34 children friendly police station setup किए गए उड़ीसा में। मैंने कल आपसे एक सवाल पूछा था कि जो टेक्नोलॉजी जायंट है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी जायंट इंटेल, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे? सभी ने आंसर सही दिया, कैलिफोर्निया इसका आंसर है। रिया सिंह के द्वारा भी करेक्ट आंसर।
आज का क्वेश्चन 2016 का क्वेश्चन है, ठीक है। ह्यूमन बीइंग में जो नाइट्रोजनस वेस्ट होता है वो कौन सा होता है? कंप्लीट आप ये कंसेप्ट बताएं, इसमें से कौन कौन सा वेस्ट किस किस का होता है और किसे हम क्या कहते हैं। चलिए डिटेल फॉर्म में कमेंट बॉक्स पे ज़रूर आंसर दीजिएगा और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेगा aman sir wifistudy। आज आपको इस टेलीग्राम चैनल पे क्विकली आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, इसमें आपको आज करंट अफेयर का मैराथन मिलेगा, ज़रूर देखिएगा उसको। इसमें आपको 500 के आसपास क्वेश्चन आज मिल जाएंगे इस मैराथन में, ठीक है। फुल फ्लेज 12 मंथ का मैराथन है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेगा। बाकी फ्री क्लासेस सारी हो रही हैं, Unacademy की फ्री क्लासेस 10 AM पे होती हैं। प्रोफाइल फॉलो करिए मेरा। आप कोर्सेज के लिए सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। देखिए सब्सक्रिप्शन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप कंप्लीट फॉर्म में पढ़ सकते हैं किसी भी एग्जाम, जैसे एग्जाम्पल आप ssc के लिए पढ़ना चाहते हैं, नए बैचेस स्टार्ट हुए हैं, सब्सक्रिप्शन लेने से पहले रेफर कोड यूज़ कर लेना, लाइव ओवन फिर मंथ सेलेक्ट करिएगा, जिससे आपकी फ़ीस ये हो जाए, कम हो जाए फीस, और चौबीस आठ मंथ आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं 24 मंथ पर। सारे टीचर्स अवेलेबल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। बेनिफिट आपको बहुत है, लेकिन समय पे लीजिए, ये इस मंथ पे आप ज्वाइन करेंगे तो बेनिफिट ज़्यादा है। तो आप सेशन को लाइक भी करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.